क्वेश्चन दिया है, यदि कोई गाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो गंतव्य स्थान पर 10 मिनट विलंब से पहुंचती है, परंतु यदि 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो केवल 5 मिनट विलंब से पहुंचती है। तो अपनी यात्रा पूरी करने के लिए गाड़ी का सही समय है। मान लेंगे कुल दूरी डी इक्वल एक्स किलोमीटर है। जब गाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो 10 मिनट विलंब से पहुंचती है। Speed इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Time. Speed है 30 kilometre per hour equal distance है एक्स किलोमीटर और समय टी है और 10 मिनट विलंब से पहुंचती है। 10 मिनट पहले वो Time से पहुंच जाती लेकिन उसको 10 मिनट एक्स्ट्रा लग रहे हैं तो प्लस 10 कर देंगे। एक्स इक्वल हो जाएगा 30 टी प्लस 300, ये हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन। परंतु यदि 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो केवल 5 मिनट विलंब से पहुंचती है। पहले 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही थी, अब 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। दूरी है एक्स किलोमीटर और समय इसको लगेगा टी। जब ये अपनी चाल 45 किलोमीटर प्रति घंटा कर देती है तब भी ये 5 मिनट विलंब से पहुंचती है, तो प्लस 5 कर देंगे। एक्स इक्वल हो जाएगा 45 टी प्लस 225। ये हो जाएगी सेकेंड इक्वेशन। दोनों इक्वेशन को कंपेयर करा लेंगे। 30 T plus 300 equal 45 T plus 225। 15 T equal हो जाएगा 75, तो टी इक्वल आ जाएगा 5 मिनट। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।